नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अवी चप्टे और आज हम देखेंगे वचन और वचन के भेद सबसे पहले देखेंगे हम वचन किसे कहते है वचन का शाब्दिक अर्थ संख्या वचन होता है संख्या वचन को ही वचन कहते है संख्या के जिस रूप से किसी व्यक्ति वस्तु के एक होने का या एक से अधिक होने का पता चलता है उसे वचन कहते है अर्थात, शब्द के जिस रूप से उसकी संख्या का बोध होता है, उसे वचन कहते है दूसरी परिभाशा देखो वचन की सवग्या, सरवनाम, विशेशन एवन क्रिया के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के एक या एक से ज़ादा होने का बोध होता है उसे वचन कहते हैं, जैसे लड़का, लड़के, उस्तक, उस्तके वचन के भेद वचन के दो भेद है, एक एक वचन और दुसरा बहुवचन एक वचन से हमें एक ही वस्तु का बोध होता है और बहुवचन से हमें अनेक वस्तु का बोध होता है एक वचन किसे कहते है शब्द के जिस रूप से एक ही व्यक्ति या एक ही वस्तू का बोध होता है उसे एक वचन कहते है जैसे लड़का, चुहा, उस्तक, माता, गोड़ा एक वचन शब्दों के बहु वचन किसे कहते है शब्द के जिस रूप से एक से अधीक व्यक्ति या वस्तूओ का बोध होता है उसे बहु वचन कहते है जैसे लड़के, चुहे, उस्तके, माताए, गोड़े अगली विडियो में हम एक वचन एवं बहु वचन के नियम और एक वचन से बहु वचन बनाने के नियम देखेंगे धन्यवाद झाल